स्वागत है आप सभी का एक और खेती से जुड़ी नई वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम काफी अच्छे विषय पर बात करने वाले हैं। जैसा कि आपने भी अपना सोयाबीन में पहला स्प्रे 25 से 30 दिनों की अवस्था में कर दिया होगा और अब हम करने वाले हैं अपना दूसरा कीटनाशक स्प्रे। अगर आप आगे भी ऐसे ही खेती से जुड़े वीडियो देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। तो आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि हमें दूसरे स्प्रे में कौन सी दवाइयों का उपयोग करना चाहिए जिससे हमारी सोयाबीन में फूलों की संख्या बढ़े और उत्पादन में वृद्धि हो। मैं आपको एक प्रॉपर डोज बताऊंगा जो आपको इस्तेमाल में लेना है, जिससे आपकी सोयाबीन की फसल कीटनाशक से सुरक्षित भी रहेगी और फूल भी ज्यादा आएंगे। अगर बात करूं पहले कीटनाशक की, तो ये आपकी फसल में जो तंबाकू इल्ली है और हरी इल्ली है उस पर कंट्रोल करेगा, जो कि है इमामेक्टिन बेंजोएट, जो कि धानुका कंपनी की तरफ से M1 के नाम से आता है। आप किसी दूसरी कंपनी का भी ले सकते हैं। बात करें अगर इसके डोज की, तो इसे 80 से 100 ml प्रति एकड़ उपयोग में लेना है। बात करें अगर हमारे दूसरे कीटनाशक की, तो दूसरा कीटनाशक है हमारा बायर कंपनी का सोलोमन, जो कि हमारी फसल में रिंग कटर और भी अन्य कीटों का सफाया करता है। बात करें इसके प्रति एकड़ डोज की, तो ये हमें 150 ml प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव करना है। मैंने जो आपको दोनों कीटनाशक बताए हैं, ये बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है, इसका बहुत अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। साथ ही आपको एक टॉनिक का भी इस्तेमाल करना है, जो कि आपकी फसल में फूलों के झड़ने की समस्या को खत्म कर देता है और ज्यादा से ज्यादा फूलों को आने में मदद करता है। दोस्तों, मैं आपको खासकर दो टॉनिक के बारे में बता रहा हूं जिनका रिजल्ट काफी अच्छा देखने को मिला है। पहला टॉनिक के हमारा कोरोमंडल का fantac plus और दूसरा टॉनिक है हमारा टाटा का Tata bahar. आप इन दोनों में से कौन सा भी ले सकते हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं जल्द ही नई खेती की जानकारी से जुड़ी नई वीडियो में।